हेलो दोस्तों, मेरा नाम Abhishek है। देखिए दोस्तों, जो महंगाई भत्ता है कर्मचारियों का, अगली क्या अपडेट आएगी 1 जुलाई 2024 से कितना बढ़ेगा, इस पे देखिएगा कोई खासा या फिर ऑथेंटिक अपडेट नहीं आ पा रहा है। एक्चुअली ये भी नहीं पता कि गवर्नमेंट क्या 8th Pay commission लाएगी, क्योंकि कई सारे ऐसे खबरें आ रही हैं सामने, अनऑफिशियल, ऑफिशियल तौर पे कुछ नहीं आ रहा है कि क्या होने वाला है, कुछ भी क्लियर नहीं है कि क्या 8th Pay commission आएगा या फिर जो गवर्नमेंट है वो डियरनेस अलाउंसेस जो है वो 50 से आगे ना बढ़ा के, क्योंकि 50% है, आगे ना बढ़ा के ये ज़ीरो से स्टार्ट कर दे और जो बेस सैलरी है, बेस सैलरी है उसमें इजाफा कर दे। तो देखिएगा है क्या, पहले तो इंतज़ार था जनवरी का 0.1% डियरनेस अलाउंसेस जो बढ़ने का आंकड़ा रहता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का, वो बढ़ा था। लेकिन जो फरवरी का डेटा है, ठीक है ना, तो फरवरी का डेटा भी ब्लैंक रहा है, नील रहा है। जो फरवरी का मार्च में आने को था उसका April first week, second week and finally April ही बीत गया, लेकिन जो डेटा है उसका पता नहीं चला। Then उसके बाद जो मार्च का आंकड़ा है वो अप्रैल के लास्ट डे आने वाला था, जो कि अभी मई है, 2 मई है और आज तक नहीं आया है। मतलब कि आप ये मान सकते हैं कि जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है वो लेबर मिनिस्ट्री के द्वारा अभी रिलीज़ नहीं किया जा रहा है। देखिए दोस्तों, इसके कुछ कयास लगाए जा रहे हैं कि जो फरवरी और मार्च का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी नहीं किया जा रहा है, इसकी दो वजह हैं। पहला तो ये कि जो पे कमीशन है उसको इंट्रोड्यूस करा दिया जाए, लेकिन ऐसे में क्या है कि आपका जो आंकड़ा है डीए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का, वो तो सामने आना चाहिए था। दूसरा ये है कि पे कमीशन की जगह पे जो बेस सैलरी है वो लाया जाए या फिर इनके बीच का कोई हाइब्रिड मॉडल लाया जाए, क्योंकि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ में वेतन विसंगतियां हैं और भी कई सारी ऐसे समस्याएं हैं, तो उन सबको एक साथ ऐसे सॉल्व कराया जा सके, हल कराया जा सके। ये तो बातें हैं। एक कयास ऐसी भी लगाई जा रही है कि गवर्नमेंट ड्यू टू इलेक्शंस जो महंगाई है, इन्फ्लेशन है, उस पर वो रोक लगाना चाह रही है, उसका डेटा छुपाना चाह रही है ताकि लोग अवेयर ना हो। लेकिन देखिएगा, मेरा मानना है कि अगर कोई ग्राउंड पे, मार्केट पे अगर कोई चीज़ ले रहा है तो वो उसको इन आंकड़ों का ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है, क्योंकि हमने हमेशा से देखा है कि जो ये आंकड़े रहते हैं जो कि आपको कागज़ पे देखने को मिलते हैं, जो कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक हो या फिर कोई अन्य ऐसे आंकड़े हों, तो उनका जो ग्राउंड से जो ग्राउंड रियलिटी रहती है उससे इन्फ्लेशन उसमें कम ही रहता है। मान लीजिए कोई आपको रिटेल प्राइस 100 रुपये में चीज़ मिल रही है, तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में उसका आप 50% ही हाइक देखेंगे, मतलब 50% ही उसमें महंगाई हुई है, लेकिन आप ग्राउंड पे या हम लोग देखते हैं 100%। तो ये कोई ज़्यादा बहुत बड़ा इशू है नहीं। फ़िलहाल के लिए अपडेट है कि जो फरवरी का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक डेटा है वो नहीं आया है, साथ में मार्च का भी नहीं आया दोस्तों।
ये बात तो है कि इलेक्शंस के जस्ट बाद ही, कुछ महीने बाद ही ये पता चल जाएगा कि क्या आठवां पे कमीशन पे कोई कमेटी बनने वाली है या फिर डीए और बढ़ेगा जैसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी किया जाएगा। और मेनली ये अभी सब कुछ अनक्लियर है, कुछ भी क्लियर नहीं है, इसलिए हताश उदास की कोई बात ही नहीं है। जो भी होगा दोस्तों, डेटा मैं सामने लाता रहूँगा। आपसे धन्यवाद।